अगर घर में चावल बच जाए बन जाते हैं तो उसका क्या कर सकते हैं? वैसे तो हम बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं, लेकिन एक मैं vada की recipe आपके साथ शेयर करूँगी। ये यूनिक recipe है जो बहुत टेस्टी लगती है। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? मेरा नाम है नीलम और मैं स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में annpurna Shree trending. मैंने बचा हुआ pulao ले लिया, उसमें एक आलू को ग्रेट कर लिया, बिल्कुल फाइन ग्रेट करा है। आप चाहें तो थोड़ा मोटा कर सकते हैं। साथ ही मैं इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे, जैसे कि नमक, लाल मिर्च, सूखा हरा धनिया, और इन सबको हम मिक्स कर लेंगे। ये बर्तन बहुत छोटा है, इसलिए मैं इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ ताकि मैं आराम से इसको मिक्स कर सकूँ। ये मैंने प्लेट ले ली है, सारा मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ। अब इसको मिक्स करूँगी। फ्रेंड्स, ये बहुत टेस्टी लगता है, बहुत जल्दी बन जाता है। और ये देखिए सारे मेरे चार, मेरा pulao काम में आ जाएगा। इसमें दाल भी है, चावल भी है, कुछ सब्जियां भी हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। सूखा बनेगा तो हम ये ट्रैवलिंग में ले जा सकते हैं, स्कूल बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं, ऑफिस ले जा सकते हैं और घर में तो खा ही सकते हैं। इस तरह से जब मेरा बहुत अच्छा सा डो तैयार हो गया, मैंने इसकी बराबर बराबर इक्वल बॉल्स कर ली और इसको हाथ से टैप करके टिक्की की शेप दे ली। बीच में फिंगर की मदद से मैं इसमें होल कर दूंगी। इसी तरह बची हुई पेड़ियों के भी मैं अपने vada बना लूँगी। ये देखिए कितने एकसार और कितने सुंदर वड़े मेरे तैयार हो रहे हैं। इस तरह से हम सारे अपने वड़े तैयार कर लेंगे। अब मैं इसको फ्रीज़र में रख दूँगी। ये सेट हो जाते हैं, इतने इसका बैटर तैयार कर लेते हैं। एक बाउल में मैंने बेसन लिया है, उसमें डाला है नमक, लाल मिर्च, हल्दी और चाट मसाला, थोड़ी सी राई और थोड़ा सा भुना जीरा। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके हम इसको मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, पानी धीरे धीरे डालना है ताकि एकदम पतला डो ना हो जाए और जैसे जितना ज़रूरत हो पानी और ऐड कर लीजिए। हमें इसे अच्छे से फेंटना है, कुछ दो तीन मिनट लगा के हमें इसे बहुत अच्छे से फेंट लेना चाहिए। अब इतने अच्छे से इसे चेक करने के लिए हम स्पून के पीछे से देखेंगे, अच्छी सी कोटिंग हो जानी चाहिए। इसे रेस्ट होने के लिए रख देते हैं। इतने इसकी चटनी तैयार कर लेते हैं। मेरे पास आधा सूखा नारियल था, इससे काफ़ी चटनी तैयार हो जाती है। इसको छील कर काट लेंगे।
इस तरह से सारे नारियल को काट लेंगे, एक सूखी लाल मिर्च लेंगे और थोड़ा सा अदरक लेंगे। अदरक को भी हम बारीक काट लेंगे, इन सबको इकट्ठा कर लेंगे। अब जार में ये सब ऐड करके इसमें डालेंगे थोड़े से खरबूजे के बीज। बीज ना हो तो कोई भी आप ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। मेरे पास दो अमरूद रखे थे, वो भी मैं अमरूद के साइड से निकाल रही हूँ, बीज नहीं डालूँगी, साइड साइड से काट के इसके पल्प ले लूँगी। इसमें मैंने अमरूद ऐड कर लिया। अमरूद की भीनी भीनी खुशबू बहुत अच्छी लगती है। इसमें नमक, मिर्च और साथ ही में खटाई की वजह से हम डालेंगे इसमें दही। इसमें हम नींबू का इस्तेमाल नहीं करेंगे, दही से ये बहुत अच्छी बन जाएगी। इसको हम बारीक पीस लेंगे, एक कटोरी में इसको हम निकाल लेंगे। ये हमारी चटनी तैयार हो गई। लेकिन नहीं, अभी इसमें तड़का रह रहा है। तो एक बर्तन में हम ले लेंगे घी, उसमें डालेंगे राई। राई जैसे ही हमारी तड़क जाती है, हम इसमें डालेंगे सूखी लाल मिर्च। इसको भी अच्छे से जब भुन जाता है तो चटनी पर इसको डाल देंगे। हम थोड़े से मिंट लीव्स को बारीक चॉप करके इसमें ऐड कर देंगे। मिंट की जगह आप करी पत्ता या धनिया भी ले सकते हैं, जो अवेलेबल हो वो सही रहेगा, पर मिंट से बहुत अच्छी खुशबू आती है। ये मेरी चटनी तैयार हो गई। मेरा बैटर भी बिल्कुल अच्छा रेस्ट हो गया है और मेरा vada भी बहुत अच्छे सेट हो गए हैं। मैंने एक कढ़ाई में घी लिया है और इसकी कोटिंग करके मैं इसको तलने के लिए डाल दूँगी। ये देखिए, इस तरह से मैं अपने वड़े को कोट कर लूँगी और इसको मैं फ्राई होने के लिए डाल दूँगी। जब एक बार ये सेट हो जाता है, इसको हम पलट कर देख लें। ये कुछ कुछ सिकने लगा है। थोड़ा मीडियम लो गैस पे रखना है, बाकी के बचे हुए वड़े भी इसमें डाल देने हैं। थोड़ा दूर दूर छोड़िए ताकि चिपके ना। पहले एक साइड अच्छे से सिक जाए, तब पलट कर दूसरी साइड सेक लेना चाहिए। फ्रेंड्स, ये बहुत जल्दी तैयार हो जाएगी, बहुत ही अच्छी लगेगी। इस तरह से अलट पलट करके हम अच्छे से सेक लेंगे, इनको गोल्डन ब्राउन होने देंगे। ये लाल से कलर के हो जाएँगे, कुछ ब्राउन, रेडिश ब्राउन हो जाएँगे, तब हमारे ये तैयार हो जाएँगे। अभी ये देखिए सिक रहे हैं, कितने अच्छे लग रहे हैं। फ्रेंड्स, जितने ये सीखते हैं इतने आप बताइए, आपने भी इस तरह के चावलों से कुछ बनाया हो तो मुझे बताइए।
मेरे सिक गए हैं, ये इसको मैं ट्रांसफ़र कर लेती हूँ एक प्लेट में। मैं इनको बहुत अच्छे से सबको निकाल लूँगी, घी अच्छे से निकाल कर तब इनको प्लेट में ट्रांसफ़र कर लूँगी। अब कोई भी खाना अगर अच्छा बना लो और उसकी प्लेटिंग अच्छी ना करो तो वो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। इस तरह से मैंने अपनी प्लेटिंग शुरू कर दी है, साथ में चटनी ऐड कर रही हूँ और साथ में थोड़ी सी मिंट लीफ से इसकी गार्निशिंग कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, आप बताइए आपको ये recipe कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो शेयर ज़रूर करिए, लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Till then, thank you, bye bye, stay connected.